तो बाई इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि रियल के 22 गेम के अंदर आप क्वेंस कैसे कलक्ट कर सकते हो और वैस साथी में इस गेम के अंदर आप टिकट्स कैसे ले सकते हो वैसे तो यार इस गैम के अंदर बहुत ही complicated है tickets और quents लेना लेकिन यार मैं आपको इस वीडियो के अंदर कुछ tips and tricks बताऊंगा जिसके माध्यां से आप इस गैम के अंदर बहुत सरे tickets और quents को लेपाऊगे तो यार चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते है tips के बारे में तो यार पहला trip तो यह है कि आपको यहाँ पर इस गैम के अंदर सिंपली सा daily reward का option मिलता है और भाई यास भी आप literally बहुत सरे tickets को earn कर सकते हो अगर आप daily यहाँ पर collect करोगे हाला कि यहाँ पर आज मेरे को brute मिला है यानि कि एक dress मिला है लेकिन भाई इस के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सरे tickets है जो उपर वाला है वो free में है यानि कि यह video सिर्फ और सिर्फ new users के लिए हैं जो इस गैम के अंदर new आये हैं तो यहाँ पर आपको इसे daily collect करना है बीना ads का ही आपको यहाँ पर मिल जाता है अब यह next trick ही है कि आपको यहाँ पर missions के उपर क्लिक करना है हाला कि यह थोड़ा सा मुस्किल है लेकिन भाई यह भी बहुत यह अच्छा trick है इस गैम के अंदर जैसे कि भाई यहाँ पर आप दे सकते हो 75 coins लेना है या फिर 6 tickets लेना है तो यहाँ पर आप go question क्लिक करके जो भी आपको challenge मिलेगा उसे आपको complete करना पड़ेगा अब यह next trick ही है कि आपको यहाँ पर इस गैम के अंदर quest mission मिलता है और यहाँ पर आपको basically question mission के अंदर बहुत सरी features मिल जाते हैं जैसे कि watch and will basically आपको यहाँ पर 5 times यहाँ पर देखना पड़ेगा ads जिसके मादम्स भाई आपको यहाँ पर बहुत सरी tickets और coins मिलेंगे हाला कि आपको मैने यहाँ पर collect नहीं किया है यहाँ नेक्स टिप यह है कि आपको यहाँ पर simply सा challenge अब यह टेक उपर click करके यहाँ पर आपको reward मिलता है 30 quen तो इसे भी आप ads देखकर इसके अंदर enter कर सकते हो और basically आपको यहाँ पर तीन गैंद के अंदर यानि कि आईसाई कुछ challenge मिलेगा कि 2 game के अंदर 12 run, 3 game के अंदर 13 run ऐसे दर के आपको यहाँ पर challenge मिलता है तो भाई इसे आपको basically complete करना होता है जो कि यहाँ बहुत ही simple है इस game के अंदर अब यहाँ next trick कि आपको यहाँ पर इस game के अंदर spin option मिलता है और basically यहाँ से भाई बहुत ही much तरीकर से spin कर सकते हो जिनके माध्यम से आपको यहाँ पर MP मिलेंगे और उसे आप tickets के अंदर convert कर सकते हो क्योंको भाई बहुत ही कम लोगों को पता है कि इस game के अंदर यह भी होता है यानि कि MP से आप basically आपर quents और tickets में convert कर सकते हो अब यहाँ कैसे करना है अगर आप कमेंट करोगे तो भाई मैं वीडियो ला दूँगा